आपको आपको आपके साथ रोहित देखे इस वक्त की सबसे बड़ी कबार आपको हमें बताने जा रहे हैं जदिव मेल्सी राधा चरण सेट के कई ठीकानों पर आपको हम तस्वीर दिखाएंगे कि इस तरीके से जो पट्ना इस्थित जो राधा चरण सेट का जहां पर आवास है अवास में देखिए चापयमारी चल रहा है कि अपको अम तस्मीरियों के मद्यों से दिखाएंगे आपको बतादे कि इस से पहले भी राधा चरंड सेट के कई ठीकानों पर छापयमारी हो चुकी है और आज एक बार फिर से एडी की जो टीम होती है वो राधा चरंड सेट के आरा से लेकर पटना तक के कई ठीकानों पर छापयमारी की है आपको बता दे कि बालू करोबार से जुड़े मामले को लेकर लगतार राधा चरण सेट के कई ठीकानों पर छापयमारी चलते आ रही है और एक बार फिर से आज एडी की टीम ने दबिस दिया और आपको बता दे आप अंदर के तस्वीर देखे किस तरीके से पूरे गेट को लॉक कर दिया गया है और एडी की जो टीम है वो अंदर दबिस दिया और आपको बता दे कि लगतार च्छाप्यमारी चल रही है इससे पहले भी राधा चरण सेट के कई ठिकानों पर च्छाप्यमारी हो चुके है बादू करबार से जुड़े मामले को लेकर लगतार च्छाप्यमारी चलती आ रही है और एक बार फिर से आज एडी की जो टीम है वो राधा चरण सेट के पटना इस्थित जो उनका आवास से उस आवास पर दबिस दे दी है और आपको बता दे कि आरा से लेकर पटना तक क कई ठीकानों पर च्छाप्यमारी चल रही है और आधा चरण सेट के साथ साथ इनके कई करीवियों के घर पर भी इडी के जो टीम होती है वो आज दबिस दे दिया आप तस्वीरों के माध्यम से देखिए किस तरीके से अंदर इडी की टीम गई है और उसके साथ जो पुलि सेट के कई ठीकानों पर च्छाप्यमारी हो चुकी है और एक बार फिर से आज च्छाप्यमारी देखने को मिल देहीं और आपको बता दे कि देखिए हम सिधा आपको तस्वीर दिखाएंगे कि पटना में जहां राधा चरण सेट का जहां पर आवास है जहां उनका सरकारी बॉंगलो है ठीक वहां पर अभी एडी की टीम ने दविस दिया है और लगतार च्छाप्यमारी चल रही है आपको बता दे कि बालू कारोबार से जुड़े मामले को लेकर इससे पहले भी कई बार च्छाप्यमारी हो चुकी है और आज एक बार फिर से एडी की टीम ने रा तमाम घबरों के साथ जुड़े रहे हैं तब तक धन्नावाद